नमस्कार दोस्तों, Stack Guruji में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम बेल्ट्रॉन के स्टूडेंट के लिए data entry operator के लिए एक सेट पेपर लेके आए हैं, जिसके हमने 20 क्वेश्चन इससे पहले की वीडियो में डिस्कस कर लेते, उसके आगे के क्वेश्चन हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, ये प्रीवियस ईयर के एग्ज़ाम पेपर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्योंकि आपको इससे बहुत ज़्यादा अंदाज़ा लग सकता है कि एग्ज़ाम कैसा आता है, कौन कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं, इससे आपको बहुत ज़्यादा अंदाज़ा लग सकता है। दोस्तों, ये मेरा नंबर है, व्हाट्सएप नंबर, इस पर आप कॉल या मैसेज करके प्रीवियस ईयर के जितने भी आपको एग्ज़ाम पेपर चाहिए, मेरे पास फोर फोर्टी सेट अवेलेबल है। अगर आपको जो भी सेट पेपर चाहिए आप ले सकते हैं। और टोटल कॉस्ट की बात, टोटल क्वेश्चंस की बात करें तो चौबीस सौ टोटल क्वेश्चंस हैं और इसकी जो कॉस्ट है वो नाइन्टी नाइन रुपीज़ की है। दोस्तों, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी अपना नंबर मेंशन कर दिया, आप वहाँ पे कॉल या मैसेज करके पीडीएफ मंगा सकते हैं। दोस्तों, हम आपके लिए ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आते रहेंगे, हमारे साथ जुड़े रहिएगा। चलिए हम आगे की क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं कि क्या कह रहा है। दोस्तों, इसमें कहना है निम्नलिखित सेल्स की सामग्री का अध्ययन करें। देखिए, इसमें ए और बी की क्वांटिटी वो दे रखा है, टेबल टाइप दे रखी है, आप देख रहे होंगे ये एक टेबल टाइप दे रखी है। इसमें पूछा जा रहा है सेल ए थ्री में सूत्र डॉलर ए वन, यह जो हमारा साइन होता है ये हमारा मल्टीपल का साइन होता है, ए टू है। सेल ए थ्री से सूत्र खींचकर सेल बी थ्री में कॉपी किया जाता है, तो सेल बी थ्री में दिखने वाला मान क्या होगा? दोस्तों, इसका जो सही आंसर है हमारा वो हमारा थ्री वाला थ्री वाला होगा, ट्वेल्व आंसर इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, इसका जो सही आंसर है वो बिल्कुल हमारा बारह होगा, बी थ्री का पूछा है इसमें। आगे का क्वेश्चन पढ़ते हैं हम। इसमें पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन अनुप्रयोग सॉफ्टवेयर का उदाहरण नहीं है। दोस्तों, जो ये हमारा है यूपीनटू, ये हमारा एक सॉफ्टवेयर का उदाहरण नहीं है, बल्कि सैप हमारा एक बिजनेस सॉफ्टवेयर है जिस पे हम बिलिंग या फिर अपना वो करते हैं। एम एस ऑफिस भी हमारा सॉफ्टवेयर है जिस पे हम ऑफिस वर्क करते हैं। ओरेकल भी हमारा एक बिजनेस सॉफ्टवेयर है जिस पे हम अपना बिलिंग, परचेज वगैरह जो भी बड़े बड़े इंडस्ट्रीज होती है उसमें सैप, ओरेकल यही सब यूज़ होते हैं। ठीक है, ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से किसी सॉफ्ट किसे सॉफ्टवेयर माना जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम को दोस्तों सॉफ्टवेयर माना जाता है, बल्कि जो रोम हमारा है ये रैंडम ओनली मेमोरी है या हार्ड डिस्क भी हमारी मेमोरी होती है। ये तीनों जो हमारी है ये सॉफ्टवेयर नहीं होते हैं। ठीक है, ट्वेंटी फोर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें पूछा जा रहा है in Windows XP the start button in the low left corner of your screen gives you access to all program on your PC including MS Word. To start MS Word choose start, उसके बाद ऑल प्रोग्राम, उसके बाद डैश दे रखा है कि इसमें क्या चूज़ है, उसके बाद एम एस वर्ड। दोस्तों सबसे पहले हम स्टार्ट में जाएंगे, फिर हम ऑल प्रोग्राम में जाएंगे, उसके बाद हम एप्लीकेशंस में जाएंगे, उसके बाद हम एम एस वर्ड में जाएंगे। तो जो इसका करेक्ट आंसर है वो एप्लीकेशंस होगा। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें पूछा जा रहा है एम एस एक्सेल 2016 में निम्नलिखित निम्न में से कौन सा command button formatting tool bar का भाग भाग नहीं है। दोस्तों ए, ये टू वाला जो हमारा है ये हमारा फॉर्मेटिंग टूल बार में नहीं होता है। इससे आप जो है वो बड़े अक्षरों में लिखेंगे, इससे आप छोटे, ये सब फॉर्मेटिंग का टूल बार का भाग है, लेकिन ये जो हमारा सेकंड वाला है ये टूल बार का भाग नहीं है। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन पूछा जा रहा है आप एम एस एक्सेल वर्कशीट की एक विशेष पंक्ति में सभी सेल्स के फॉर्मेट रंग को बदलकर हल्का नीला करना चाहते हैं। उपयुक्त पंक्ति का चयन करने के बाद इस कार्य को करने के लिए आप निम्नलिखित में से कौन सी सुविधा का प्रयोग उपयोग नहीं करेंगे। दोस्तों फाइल कलर का प्रयोग हम नहीं करेंगे, ठीक है, इससे हमारी पूरी फाइल कलर हो जाएगी अगर हम इसका यूज़ करते हैं। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन में पूछा जा रहा है identify the incorrect statement for TCP in the TCP oblique IP protocol. इसका जो सही आंसर है वो फोर्थ वाला होगा, provides reliable transport service. Twenty eight question की तरफ चलते हैं। इसमें पूछा जा रहा है to control how users should work with worksheet inside your workbook structure use. इसका जो सही आंसर है वो फर्स्ट वाला होगा, वर्कबुक लेवल प्रोटेक्शन। ठीक है दोस्तों, ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें पूछा जा रहा है ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन में cell A one has a number one zero five in it at its background is white and font color is black. When its content changes to 67, the background becomes pink and the font becomes red. When the number two, uh, 206 is entered in the A1 cell, the background becomes light green and the font becomes dark green. What could be the reason for this? दोस्तों इन सब चीज़ों को अप्लाई करने के लिए हमें कंडीशनल फॉर्मेटिंग अप्लाई करनी पड़ेगी। तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा थर्ड वाला होगा, it is due to conditional formatting apply to the cell.
थर्टी क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें पूछा जा रहा है which of the following statement is true for application software. इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा it is design for the users to platform their specific task. ठीक है दोस्तों, इसमें हमने दस क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस कर लिया। आगे के क्वेश्चन हम आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे साथ जुड़े रहिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप नंबर है, आप वहां से प्रीवियस ईयर के एग्जाम पेपर मंगा सकते हैं, पूरा पीडीएफ मंगा सकते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। दोस्तों इसकी कॉस्ट जो है नाइन्टी नाइन है। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। हम आपके लिए ऐसे ही क्वेश्चंस लेके आते रहेंगे। Thank you friends, best of luck.